सेम की वाइन यानी कि कॉमन बीन वाइन, इसको आप देखिए, ग्रीनरी को फील कीजिए, पर्पल कलर के फूल को देखिए और ख़ुश हो जाइए। ये ग्रीनरी ऐड करेगी, फ्लावर्स भी देगी और वेजिटेबल्स भी देगी। बिल्कुल फ्री में ही ग्रो करेंगे, कम मेहनत लगेगी, ज़्यादा कोई ख़र्च भी नहीं आने वाला है। तो चलिए फिर, अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. और ग्रो करते हैं इस सेम को। तो अभी तीन दिन पहले की बात करते हैं, वो वाइन जो आप ग्रीन ग्रीन देख रहे थे, ये रेनी सीज़न में ऐसी थी जब फूल आ रहे थे, लेकिन अब तो वो फूल टूट चुके हैं और उसमें ये फलियां बन चुकी हैं, यानी कि सेम। सेम जब ग्रो होती है आप तोड़ते रहिए और पकाते रहिए। बाद में जब सर्दियों का सीज़न आता है तब ये सेम नहीं आती है, तब आप इसको बीज बनने के लिए छोड़ दीजिए और ये सूखे सूखे के बीज अब आप ग्रो कर सकते हैं। तो मैंने तोड़ लिए हैं और ये वाइन हमारी मम्मी के यहाँ लगी है और अब हम अपने गार्डन पर इसको ग्रो करने वाले हैं। अगर आपके पास प्लांट नहीं है तो मोटी-मोटी सी बीन जो सब्ज़ी वालों के पास होती है और वो थोड़ी बड़ी और सिर्फ उसमें ये सीड्स होते हैं, थोड़े से ग्रीन होते हैं, आप उसको शेड में रखकर सुखा लीजिए और फिर वो सीड्स निकाल कर ग्रो कर लीजिए। प्लांट है तब तो कोई बात नहीं है। अब चलते हैं, ग्रो करते हैं। ये देखिए, कुछ दिन पहले सीड गिरने से ये ग्रो हो रहा है और कितना खूबसूरत दिख रहा है। इसमें भी अब निकलने वाली है सेम, पर पहले आएंगे फूल। कितनी खूबसूरत लग रही है, आप भी चलिए ऐड कीजिए। और ये मैंने छील कर निकाल दिए हैं, सीड्स कलेक्ट कर लिए हैं। अब चलते हैं मिट्टी देखने। आ गई हूँ अपने टेरेस गार्डन पर, क्योंकि हमारे टेरेस गार्डन पर ही जो दो ग्रो बैग मैंने बनाए थे, इसमें रात की रानी की कटिंग लगाई थी, तो कटिंग तो साइड में लगी हुई है। वो जब तक ग्रो करेगी क्या पता ग्रो भी ना करे। इसी ग्रो बैग में हम वेजिटेबल लगाएंगे क्योंकि इसका मौसम भी आ रहा है। तो मिट्टी को गुड़ाई कर लीजिए। इसमें 50% सैंड है, 50% सॉइल है और कंपोस्ट भी काफ़ी है, यानी 40% गोट मैन्योर इसमें मिक्स किया गया है और नीचे किचन वेस्ट भरा गया है, कोयले का पाउडर भी है। बहुत अच्छी सी ये मिट्टी है। ड्रेनेज की तो कोई फिक्र ही नहीं, क्योंकि ये तो बोरी से बना है और होल इसमें पूरी बोरी में होते हैं। तो हम इसको ग्रो कर लेते हैं। मैंने गुड़ाई कर दी है, सॉफ्ट बना ली है मिट्टी और अब इसको थोड़ी-थोड़ी दूरी पर एक-एक इंच के गैप पर आप इन सीड्स को दबा दीजिए। बहुत नीचे ना दबाइएगा, बस मिट्टी से ढक जाएं, इतना ही कवर कीजिए। या फिर सीड्स को डालने के बाद थोड़ी सी सैंड और मिट्टी मिलाकर ऊपर से छिड़क कर भी आप ढक सकते हैं। थोड़ा सा टैप कर दीजिए ताकि पानी डालते वक्त मिट्टी इधर उधर ना जाए और सीड्स आपके ढके रहें।
सारे सीड्स को एक ही जगह नहीं लगाते हैं, दूसरा ग्रो बैग देखते हैं, दूसरी जगह भी लगा देते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि मौसम नहीं अनुकूल होता है तो सीड्स नहीं ग्रो होते हैं। दो या तीन जगह अगर आप लगा देंगे तो कहीं ना कहीं तो सटीक मौसम उसको मिल ही जाएगा। तो ये हमारा ग्रो बैग है जिस पर से हमने टर्निप्स निकाली हैं और ये टोटल किचन वेस्ट ही भरा हुआ है, सिर्फ इस पर थोड़ी सी मिट्टी ऊपर से डाली गई थी। तो आप देख सकते हैं कि ये किचन वेस्ट है जो कंपोस्ट बन रहा है, इसी में हम इसको डाल देते हैं। कंपोस्ट भी रेडी होगा और सब्ज़ी भी तैयार होगी इंशाअल्लाह। तो सीड्स तो हमने लगा दिए हैं, वाटरिंग कर देते हैं इसमें थोड़ी थोड़ी। और अब आपको करना है एक लाइक, क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे तो आगे की वीडियो भी आपको मिलती रहेगी। नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा, तो जब इस वीडियो को हम शेयर करेंगे कि बीज ग्रो हुए हैं या नहीं तो वो आपके पास अवेलेबल रहेगी। तो जल्दी से लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। फिर मिलेंगे अच्छे से एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।